नमस्कार दोस्तों, Aaj ki is video में arbi ki kheti का थोड़ा सा मैं आपको बताने वाला हूं कि आप उसका बीज किस तरीके से जो है काट सकते हो और उसका किस तरीके से जो है ट्रीटमेंट कर सकते हो। जिस तरह से आप पीछे देख पा रहे हो कि हमने बकेट और टब लिया हुआ है, इसमें थोड़ा बहुत हमने जो अभी लगभग एक क्रेट काटी हुई है, तो उसके कट पीस जो हमने इसके ऊपर डा, अंदर डाल दी हुई। लगभग आधा एक घंटा या दो घंटे आप इसको जो है ज़्यादा से ज़्यादा दो घंटे इससे ऊपर ना रखें। इतनी देर आप जो आप इसको कोई भी fungicide ले सकते हो, कॉन्टैक्ट या फिर सिस्टमिक कोई भी आप fungicide बाज़ार में आपको मिल जाएंगे, बहुत सारे मार्केट में अवेलेबल रहते हैं, सस्ता महंगा आपको बहुत सारे अवेलेबल रहते हैं। तो इस तरीके से जो है इसको आपने जो है पूरा का पूरा पानी में जो है मिला देना है। लगभग जो है पंद्रह लीटर के पानी में जो है आप थोड़ा ज़्यादा मिला सकते हो, क्योंकि स्प्रे करने से लगभग जो है तीस से पचास ग्राम के आसपास जो है आप पंद्रह से बीस लीटर के कोई बकेट या टब में ले लेके उसमें मिला सकते हो पाउडर को। तो इस तरीके से आपका ट्रीटमेंट जो आपका उसमें फंगस नहीं लगेगा, आपका जो भी आपकी अरबी है, आलू कचालू जो भी आप बोलते हो वो आपका ख़राब नहीं होगा, क्योंकि ये ज़मीन में जाएगा, इसके ऊपर गोबर भारी मात्रा में डाला जाता है, तो इसका सड़न का खतरा बहुत ज़्यादा रहता है, तो ये सड़ेगा नहीं बिल्कुल भी। और रही बात इसकी कटाई की, तो इसके छोटे छोटे पीस आप ले सकते हो, लगभग एक इंच, दो इंच, तीन इंच, जितना आप इसका पीस लेना चाहते हो ले सकते हो। इसमें आंखें होनी चाहिए आपकी, आंखें मतलब कि छोटे छोटे से जो अंकुरित निकले हुई बाहर को इसके अंकुरण, तो वो आपके पर पीस में होना ज़रूरी है। और बीज के लिए आप प्रेफर जो रहता है आपका, जितना छोटा पीस या पतला पीस आपका रहेगा अरबी का वो बेटर रहता है, क्योंकि उसमें आपको ये होता है कि उसके ज़्यादा पीसेस निकल जाते हैं और उसका वज़न कम रहता है। अगर जितना मोटा पीस होगा उसको आप बीच में से भी काट सकते हो, जिस तरह से कैसे ये थोड़े मोटे मोटे पीस आपको मैं बता रहा हूँ, हालांकि इतने मोटे नहीं है, इससे मोटे मोटे पीस होते हैं। तो इस तरीके से आप इसको गोल कर सकते हो और इसके बीच में से भी आप इसको काट सकते हो, पर इतना नहीं है, बहुत छोटा भी नहीं करना है आपको, क्योंकि जब आपने इसको ज़मीन में गाड़ोगे इसके ऊपर को जो है टहनी निकलेगी, अभी पत्ते नहीं होंगे, तो उससे पहले जो इसको ग्रोथ करने के लिए खाना चाहिए वो यही चीज़ इसको प्रोवाइड करेगी और धीरे धीरे ये ख़त्म हो जाता है, सड़ जाता है और आपका जो आगे को अरबी तैयार हो जाती है तो और पत्तियाँ आगे को ग्रोथ करती जाती हैं। तो इस तरीके से जो आपने इसको कट ले काट लेना है धीरे धीरे से। आप कुछ भी ले सकते हो इसमें, दराटी, चाकू, कुछ भी चीज़ से आप इसको काट सकते हो। तो इस तरीके से आप इसके बीच से भी कट कर सकते हो पीस, हालांकि आँख होनी चाहिए ज़रूर। और जो पहले का ट्रीटमेंट है, हमने किस तरीके से जो है बहुत अच्छे तरीके से इसको जो है बीज को अंकुरित किया है, वो आप पहले पार्ट में देख सकते हैं कि किस तरीके से हमने गड्ढे में डाला और बीज को तैयार किया था। और आगे का वीडियो आपको बता दूंगा किस तरीके से आपने लगाना है आप, और आप कितने बाई कितने पीस का जो है पीस लगाते हो, किस तरीके से आप काटते हो, आप भी कमेंट करके बता सकते हैं आप कितने बाई कितने पीस इंच का जो है पीस लेते हैं काटने के लिए। तो इस तरीके से आप अपनी अरबी को जो अच्छे तरीके से तैयार कर सकते हो काट के और इसको जो है ट्रीटमेंट करके उसके बाद आप इसको खेत में लगा सकते हो। तो कोई सवाल या सुझाव रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अपना अमूल्य समय देने, देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।